Hi traders, this is Gurpreet Singh here. So once again welcome back to our channel CPR Price Action Trading CPR by Guru. So आज का जो वीडियो है Camarilla pivot trading and CPR pivot trading के ऊपर है। सो, आप लोगों ने अक्सर इन इंडिकेटर्स के बारे में सुना होगा, कैमरिला के बारे में सुना होगा, सीपीआर के बारे में सुना होगा। तो मैं आपको ये बताना चाहूँ कि ये जो इंडिकेटर है कैमरिला और सीपीआर, ये एक लीडिंग इंडिकेटर है। मतलब कि आप लोग जो इंडिकेटर यूज़ करते हैं, जैसे सुपर ट्रेंड यूज़ करते हो, आरएसआई यूज़ करते हो, ये basically these are lagging indicator. So अगर आप प्राइस एक्शन ट्रेडिंग करते हैं और ये दो इंडिकेटर यूज़ करते हैं कैमरिला एंड सीपीआर, तो आप बहुत ईजिली प्रॉफिटेबल हो सकते हैं अगर आप थोड़ा प्राइस एक्शन के ऊपर अपनी स्ट्रेटजी के ऊपर काम करते हैं। सो, आज मैं आपको इस वीडियो में अपना स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूँ सीपीआर एंड कैमरिला स्ट्रेटजी, जिसमें मैं सीपीआर को भी यूज़ करता हूँ और कैमरिला को भी यूज़ करता हूँ, और दोनों को लेवल, दोनों के जो लेवल्स हैं उनको लेवल्स को यूज़ करके हम कैसे ट्रेडिंग करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। काफ़ी लोग मुझे मेरे इंडिकेटर के बारे में पूछते हैं कि मैंने कौन सा इंडिकेटर लगा रखा है, क्योंकि इसमें देखिए कुछ जोन मार्क है, जैसे ये रेड कलर का जोन मार्क है, ये ब्लू कलर का जोन मार्क है, ये ग्रीन कलर का जोन मार्क है। सो ये जो इंडिकेटर है, इस इंडिकेटर का नाम है advance CPR by Guru. So इस इंडिकेटर में क्या क्या मिलेगा मैं आपको पहले वो चीज़ बताता हूँ। सीपीआर मिलेगा, previous day, previous day low, VWAP, intraday CPR, tomorrow CPR, SMA मिलेंगे आपको, ईएमए मिलेंगे, एडीआर लेवल मिलेंगे, कैमरिला मिलेगा और भी बहुत सारे। यानी कि आप वीकली सीपीआर देखना चाहते हो तो वीकली सीपीआर भी इसमें देखिए, इसमें इतने सारे सीपीआर हैं, वीकली भी है, मंथली भी है और ईयरली सीपीआर भी है, सिक्सटी मिनट सीपीआर भी, सेवेंटी फाइव मिनट सीपीआर भी। बहुत एक ही बहुत एडवांस सीपीआर इंडिकेटर है, लेकिन ये आपको फ्री में ट्रेडिंग व्यू पे नहीं मिलेगा, ये पब्लिकली ट्रेडिंग व्यू पे अवेलेबल नहीं है। ठीक है, मैं ये कोई इंडिकेटर को प्रमोट करने के लिए ये वीडियो नहीं बना रहा, क्योंकि काफ़ी लोग सवाल कर रहे थे कि मुझे कि आपका इंडिकेटर मैं जब ट्रेडिंग व्यू पे सर्च करता तो ये मुझे ये इंडिकेटर मिलता नहीं है, क्योंकि ये मैं आपको बताना चाहूँगा ये इंडिकेटर पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, पब्लिकली मैंने लिस्ट नहीं किया है, ये सिर्फ मेरे पास ही इसका लिंक है, मैं ही, क्योंकि मेरा खुद का आ, मैंने कोड करवाया और इसका लिंक किसी के पास नहीं है और ये आपको मिलेगा नहीं। हाँ, अगर आपको ये इंडिकेटर चाहिए तो पर्सनली आपको मैं दे सकता हूँ, लेकिन उसके लिए आपको छोटा सा फीस पे करना पड़ेगा। आपको साढ़े पाँच सौ रुपये इस इंडिकेटर के लिए आ, मैं चार्ज करूँगा, लेकिन आपको ये इंडिकेटर लाइफ टाइम मिल जाएगा। चलिए अभी शुरू करते हैं कि हम लोग इस कैमरिला को कैसे यूज़ करेंगे, कैमरिला और सीपीआर पिवट्स को कैसे यूज़ करेंगे। सबसे पहली चीज़, मैं एक बार के लिए कैंडल्स को यहाँ पे चार्ट पे बंद कर रहा हूँ ताकि आपको मैं थोड़ा इस चीज़ के ऊपर एक्सप्लेनेशन दे सकूँ कि मैं कैसे यूज़ करता हूँ। सो, अभी मैं थोड़ा चार्ट को स्क्वीज़ कर रहा हूँ, मतलब कि जूम कर रहा हूँ। अभी आप यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आप ना मेरे सीपीआर के लेवल्स के बारे में समझिए कि सीपीआर में मैं कौन से कौन से लेवल यूज़ करता हूँ। देखिए सीपीआर में एक, अगर मैं सेंटर से शुरू करूँ तो यहाँ पे हमारे पास सीपीआर की तीन लाइन है, तो इसको मैं सीपीआर बोल देता हूँ, सेंट्रल पिवट रेंज। इसको मैं पूरा तीनों लाइनों को मैंने हाईलाइट कर रखा है एक जोन में, आ, पीछे आप देख लें ना जोन बैकग्राउंड हाईलाइटेड है, तो इसको मैं बेसिकली अपने लैंग्वेज में इसको बोलता हूँ सीपीआर जोन, मतलब कि ठीक है जी। देन उसके बाद ये एक है हमारे पास ऑरेंज कलर का line, so basically this is a previous day low. So ये जो हमारा नीचे एक लाइन है red colour, this is S one, फिर एस टू, फिर नीचे एस थ्री, ऐसे लेवल्स हैं। सेम एज इट ये ग्रीन कलर का आप लेवल देख रहे हैं, दिस इज आर वन, ठीक है, ऊपर एक ऑरेंज कलर का line, this is our previous day high, ठीक है, and this is again R two, फिर ऊपर आर थ्री, ऐसे लेवल्स आपको मिलेंगे। लेकिन मैं इस ये जो हाईलाइटेड, यानी कि देखो ग्रीन लाइन और ऑरेंज लाइन में एक पीछे रेड कलर हाईलाइट, तो इसको मैं क्या बोलता हूँ, P D H and R one zone. इन दोनों लेवल्स को मैं सिंगली नहीं दिखता, मैं इसको बोलता हूँ P D H plus R one zone बोलता हूँ, ठीक है। इस लेवल को मैं बोलता हूँ, इस जोन को बोलता हूँ P D L plus S one zone, ठीक है। इसको तो हम ऑलरेडी बोल बोल ही चुके हैं कि सीपीआर है, ठीक है। तो ये हो गया सीपीआर। अभी सीपीआर के लेवल्स के बारे में आपको पूरा डिटेल में इंट्रोडक्शन दे दिया है, ठीक है। तो अभी मैं ये लेवल्स को यहीं रहने देता हूँ और अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसके साथ कैमरीला लेवल्स भी लगा रहा हूँ। अभी मैं सीपीआर के लेवल्स को कर रहा हूँ बंद और अभी अभी इसमें क्या कर रहे हैं, देखिए हम ये डिलीट कर देते हैं। अभी देखिए ये है कैमरीला, खाली कैमरीला, इसमें चार लेवल्स हैं। अगर मैं ऊपर से पहले पर्पल से शुरू करता हूँ, ये जो पर्पल कलर का लाइन है इसको बेसिकली बोलते हैं एच थ्री लेवल, ठीक है। और ये एक और पर्पल कलर का लाइन देख रहे हैं, इसको बोलते हैं एल थ्री लेवल, ठीक है जी। इसको बोलते हैं एल फोर लेवल और इसको बोलते हैं एच फोर लेवल, ठीक है जी। कैमरीला में मैं सिर्फ चार लेवल्स को ही इंपॉर्टेंट देता हूँ, L three, L four, H three and H four, ठीक है। ये मेरे कैमरीला के लेवल्स हैं। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसके साथ सीपीआर को भी अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। मैं अभी सॉरी चार्ट, मैंने चार्ट की कैंडल्स खोल दी, एक मिनट। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे सीपीआर को भी अप्लाई कर रहा हूँ। देखिए ये मेरा सीपीआर भी अप्लाई हो गया। अभी पहले हम लोग क्या ना इसकी कैमरेला की थोड़ा बेसिक इंट्रोडक्शन कर लेते हैं, देन उसके बाद मैं फिर आपको स्ट्रेटजी के ऊपर लेकर चलता हूँ। ये जो आपका एच थ्री लेवल है और ये जो एल थ्री लेवल है, इसका मतलब समझ लीजिए। अगर मान के चलिए कैंडल्स आपकी इस लेवल के ऊपर ट्रेड कर रही है, एल थ्री लेवल के ऊपर ट्रेड कर रही है, जब भी मार्केट में ट्रेड करते करते कैंडल्स आपके इस लेवल के पास आएंगे तो ये kind of L three will act as a reversal, मतलब कि आपको सपोर्ट देगा। मतलब कि यहाँ पे आपको क्या करना है, बाई रिवर्सल ट्रेड फाइंड करना है, मतलब कि कॉल बाइंग का ट्रेड फाइंड करना है और इसमें आपका रिवर्सल ट्रेड फाइंड करना, ये आपको रिवर्सल में हेल्प करेगा, ठीक है। L three always act for a reversal and it always give you buying trade, ठीक है। Same as it is H three है ना, ये आपका सेल के लिए सेल रिवर्सल ट्रेड आपको देगा, सेल रिवर्सल, ठीक है। इसमें आप क्या करोगे, पुट बाइंग करोगे। इन दो लेवल्स की ये खास बात है, ठीक है। उसके बाद ये जो आपका एच फोर का लेवल है, ये ब्रेकआउट के लिए, बुलिश ब्रेकआउट के लिए, बुलिश ब्रेकआउट के लिए। और सेम एज it is जो आपका एल फोर लेवल है, ये है बेरिश ब्रेकआउट के, ब्रेकडाउन के लिए, ब्रेकडाउन के लिए, बेरिश ब्रेकडाउन के लिए आप क्या करोगे, एल फोर को यूज़ करें। लेकिन मैं जो यूज़ करता हूँ, मैं इसको खाली सीपीआर, इस कैमरिला को यूज़ नहीं करता, मैं इसमें सीपीआर को साथ, इसके साथ में सीपीआर को यूज़ करता हूँ। एडवांस प्राइस एक्शन के लिए मैं करता हूँ, इसके लिए इसके साथ सीपीआर को यूज़ करता हूँ। मैं अभी सीपीआर को भी लगा रहा हूँ। अभी मैंने आपको कैमरिला के H three, L three, H four और एच थ्री के लिए मैंने आपको सारे डिटेल में समझा दिया। अभी जो मैं ट्रेडिंग करता हूँ इसमें मैं हॉट जोन ट्रेडिंग करता हूँ। हॉट जोन क्या होता है, सबसे पहले समझेंगे कि हॉट जोन जो मैंने अभी नाम बोला है इसका क्या मतलब है। Hot zone trading, hot zone trading का मतलब जैसे कि यहाँ पे देखिए हमारे पास सीपीआर है, this is our CPR zone. ये पूरा जो तीन लाइन है इसको मैं सीपीआर जोन बोलता हूँ। अगर सीपीआर जोन के अंदर कैमरिला की कोई भी एक लेवल आ जाए, जैसे कि यहाँ पे आ आपको पर्पल कलर का एक लाइन दिखा, ये बेसिकली हमारा क्या है, ये हमारा है L three level. So this level will be hot zone for me, ठीक है। हॉट जोन क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो लेवल आ गए। मार्केट एक लेवल को मार्केट, देखो अपनी कहानी सुनेंगे ना, एक ना एक ना बुजुर्ग बूढ़ा आदमी होता है, उसके पाँच छः बच्चे होते हैं, लड़के होते हैं और वापस में लड़ते रहते हैं। तो एक दिन ना वो जो बूढ़ा आदमी होता है ना, वो परेशान हो जाता है कि यार मैं अगर मर गया तो मेरे बच्चों को क्या होगा, वो तो लड़ लड़ के ही मर जाएंगे आपस में। तो वो ना फिर क्या करता है, एक दिन सोचता है आ, कि आ, मैं ऐसा करता हूँ, इनको एक प्लान बताता हूँ। तो सभी लड़कों को इकट्ठा करता है और एक एक लड़के को एक एक लकड़ी देता है, उसको बोलता है तोड़ो। सारे लड़के बड़ी आसानी से तोड़ देते हैं, है ना। फिर वो क्या करता है, उन लड़कों को बोलता, अपने बच्चों को बोलता है कि आप ना ऐसा करो, पांच लकड़ियाँ लो, पांचों लकड़ियों को एक साथ तोड़ो, तो वो नहीं टूटती। तो उसका रीज़न क्या है, उस कहानी का लॉजिक क्या है? उस कहानी का लॉजिक यही था कि अगर आप आप पाँच छः भाई साथ में मिल के रहोगे तो आपको दुनिया की कोई ताकत तोड़ नहीं सकती, आप ईजिली हर एक चीज़ के साथ लड़ सकते हो। सेम एज it is यहाँ पे भी वही कहानी है। सो, यहाँ पे भी वही कहानी है। अगर आपका एक लेवल के साथ कुछ और किसी इंडिकेटर का लेवल आपके यहाँ पे आ जाएगा तो वो लेवल आपके लिए क्या हो जाएगा, वो जोन क्या हो जाएगा, आपके लिए हॉट जोन हो जाएगा। मतलब कि मार्केट कहीं ना कहीं इस लेवल के पास ट्रेड करेगी ना, तो ये लेवल के पास डेफिनेटली मार्केट जहाँ पे 80% चांसेस है ना रिवर्स होने की, वहाँ पे आपके 100% चांसेस हो जाएंगे रिवर्स होने के, क्योंकि यहाँ पे आपके दो लेवल हैं, ठीक है। Same as it, this is also again a hot zone. ये आपका आर वन है और ये आपका पी डी एच है, प्रीवियस डे हाई है, ठीक है, और ये क्या है आपका एच थ्री है, तो इसमें भी एक लेवल आ गया, इस जोन में भी लेवल आ गया। So then this level is also again a hot zone. अभी आप समझ गए होंगे कि हॉट जोन क्या होता है, मतलब कि वो लेवल जो लेवल समझ लीजिए एकदम लक्ष्मण रेखा की तरह काम करेगा। सो अभी चलिए मैं आपको चार्ट के ऊपर कैंडल्स को ऑन करके दिखाता हूँ। चलिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, कैंडल्स को ऑन करते हैं। देखिए यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, इस दिन क्या हुआ, मार्केट ऊपर खुला और सीपीआर के पास आया और सेंट्रल पिवट के पास में यहाँ पे आपका कैमरिला का लेवल भी था। देखिए पूरा दिन मार्केट इस जोन को नहीं तोड़ पाया, ठीक है। सो ये होता है हॉट जोन। हॉट जोन की यही खास बात होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, रिवर्सल ट्रेड फाइंड कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए यहाँ पे मार्केट गिर रहा है तो आप यहाँ पे एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं, लॉन्ग अपॉर्चुनिटी। तो जैसे आप यहाँ पे लॉन्ग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे तो आप एसएल कहाँ पे रखोगे, आप एसएल लगाओगे सीपीआर के नीचे। तो देखिए इस दिन आपने अगर बाइंग ट्रेड किया तो आपको यहाँ पे एक बाइंग ट्रेड इनिशिएट किया, आपने एसएल लगाया यहाँ पे और आपका टारगेट यहाँ पे आपको मिल गया, ठीक है। टारगेट और एंट्री सब बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी आप मेन कॉन्सेप्ट को समझिए। मैं अभी टारगेट और एंट्री पे नहीं आ रहा हूँ, किस दिन आपको मैं डिटेल में बता दूंगा, लेकिन अभी आप जस्ट जो समझना है कि हम इसको कैसे यूज़ करेंगे वो चीज़ को समझने की कोशिश करिए, ठीक है। अभी इस दिन देखिए, इस दिन क्या हुआ, इस दिन हमारे पीडीएच और आप देखिए इस दिन देखिए क्या हुआ, यहाँ पे हमारा पीडीएच और आर वन जोन के पास क्या था, हमारा एच फोर का लेवल था। तो क्या हुआ, मार्केट नहीं टूटा, मार्केट ने क्या किया, रिवर्स किया, ठीक है जी। सेम एज it is इस दिन देखिए क्या था, हमारा पीडीएच जोन के बिल्कुल पास में ऊपर क्या था, हमारा एल फोर लेवल था। तो क्या किया मार्केट ने, कितना स्ट्रगल किया इसको तोड़ने के लिए, फिर नीचे आ गया, फिर आखिर में फिर कहीं ब्रेकआउट दिया। ये सारी चीज़ें अपन डिस्कस करेंगे। मैं आपको ये चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये लेवल्स कैसे काम करते हैं सीपीआर के साथ। Look at this day also, आप यहाँ पे देखिए आपका कौन सा लेवल था, आपका एच फोर का लेवल है, और यहाँ पे आपका और कौन सा लेवल है, आर वन और आपका पी डी एच भी है। तो मार्केट ने क्या किया, पूरा दिन इस लेवल के ऊपर ही ट्रेड किया, ठीक है। आप ये चीज़ें समझने की कोशिश करिए कि कैसे ये जो कैमरिला और सीपीआर को हमें यूज़ करना है, इन लेवल्स को हमें यूज़ करना है, ठीक है। तो अगर कहीं पे भी सीपीआर लेवल के साथ अगर आपको कोई कैमरिला का लेवल भी आ रहा है तो that means that definitely that level will act as a support और रेजिस्टेंस। अगर मार्केट उस लेवल के, जैसे यहाँ पे देखिए ये दो लेवल इकट्ठे आ गए, ठीक है, आपका एस वन एस सॉरी एस टू भी है और नीचे आपका एल फोर भी है। तो यहाँ पे अगर मान चलिए मार्केट नीचे ट्रेड कर तो डेफिनेटली यहाँ से मार्केट रिजेक्शन लेगा, एक सौ एक परसेंट रिजेक्शन। अगर इसके ऊपर ट्रेड कर तो मार्केट डेफिनेटली यहाँ से सपोर्ट लेगा। ठीक है जी, इस तरीके से हम कैमरेला और सीपीआर को यूज़ करेंगे। अगर आप ये सारी चीज़ें डिटेल में जानना चाहते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आपको एकदम बड़े डिटेल में सिखाऊं और इसके ऊपर मैं आपको लाइव ट्रेड लेके भी दिखाऊं और आप लोगों को भी लाइव ट्रेड एग्जीक्यूशन सिखाऊं, सो अगर आप पर्सनली मेरे साथ ज्वाइन करना चाहते हैं, मेरे एक महीने के लाइव ट्रेडिंग वर्कशॉप के ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उसकी फ़ीस मैंने आपको यहाँ पे डिक्लेयर कर रखी है और ये मेरा Telegram है, आप मुझे पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप डेली मेरे साथ लाइव ट्रेडिंग कर सकते हैं। लाइव ट्रेडिंग जो हमारा चलता है सुबह नौ बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक चलता है। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगा और ये मेरा लाइव ट्रेडिंग प्रोग्राम भी आपको बहुत हेल्प करेगा कि आप ईजिली प्राइस एक्शन को यूज़ करके कैसे बहुत ईजिली मार्केट में प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। सो धन्यवाद, नमस्कार, शुक्रिया, मिलते अगले वीडियो में।